हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका भी फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB group D result scam update अब तक का हाईएस्ट Cut Off आ गया। जी हाँ फ्रेंड्स, अब तक हाईएस्ट Cut Off ने इतना हाईएस्ट Cut Off की पिछले बार भी इतना Cut Off नहीं गया था, जब वैकेंसी इसकी लगभग आधी थी और कैंडिडेट्स दो गुने थे, और यहाँ तक कि उस बार किसी के मार्क्स डिक्रीज़ भी नहीं किए गए थे, यानी कि केवल इंक्रीज़ किए गए थे, 20 नंबर, 25 नंबर, 30 नंबर तक भी इंक्रीज़ किए गए थे। जब किसी के मार्क्स डिक्रीज़ नहीं हुए थे तब इतना Cut Off नहीं गया था जितना इस बार मतलब डिक्रीज़ होने पे गए। सॉरी, मतलब जब किसी के मार्क्स डिक्रीज़ नहीं होते पिछली बार तब इतना Cut Off गया था, जब इस बार इतने मार्क्स डिक्रीज़ होने के बाद Cut Off चला जा रहा है, मतलब कितना बड़ा स्कैम इस बार किया गया आप सोच सकते हैं। और एग्जाम के टाइम भी इस बार बहुत सारे प्रूफ मिले, तभी बोला गया था Cut Off बहुत हाई जाएगा, अभी समझ जाओ, और वही चीज़ हुआ। ठीक है, आप कोई भी न्यूज़ चैनल सर्च करके, यूट्यूब सर्च करके हर जगह दिखाया गया है कि एग्जाम के टाइम कितने बड़े लेवल पर धांधली किया गया था, पूरा सेंटर बुक कर लिया गया था, पूरा सेंटर हैक कर लिया गया था, और इसी का नतीजा सामने आ रहा है अब। मतलब इतना हाई Cut Off तो पॉसिबल ही नहीं है जब मार्क्स भी डिक्रीज़ किए जा रहे हैं। और इवेंचुअली आप मान लो मार्क्स भी अगर डिक्रीज़ नहीं किए जा रहे, मार्क्स डिक्रीज़ करने वाले बंदे झूठ बोल रहे हैं, तो भी तो Cut Off पिछले बार से 10-15 नंबर नीचे रहना ही रहना चाहिए। इसका रीज़न ये है कि वैकेंसी इस बार ऑलमोस्ट डबल है, कैंडिडेट्स ऑलमोस्ट आधे हैं, अटेंडेंस भी उस आधे से भी कम है। तो फ्रेंड्स सोचो कैसे Cut Off इतना ज़्यादा जा रहा है, सोचने वाली बात है। और यही कारण है कि इस बार ये लोग नॉर्मलाइजेशन फार्मूला चेंज कर दिए हैं, मार्क्स डिक्रीज किए हैं अगर ऐसा हो रहा है तो, ताकि मामला दब जाए, मामला मतलब कि इतना दब जाए कि Cut Off में बहुत ज़्यादा डिफरेंस ना दिखे। मैं अब तक का हाईएस्ट Cut Off दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स, ये ग्यारहवां जोन है रांची का, ये देखिए यू आर का 70.64 गया है, ठीक है। और इतना Cut Off पिछले बार जाता था, पिछले बार Cut Off देखेंगे 65 से स्टार्ट है, 80 तक गया, हर एक जोन का अलग अलग वेरी किया। इस बार वेरी ज़्यादा नहीं कर रहा है, इस बार सब कुछ 60 से 70 के बीच में धराशाही हो गया एकदम, ठीक है। यानी कि बहुत अच्छे से प्लानिंग किया गया है, किसी भी जोन को बहुत ज़्यादा हाई Cut Off ना दिखाएं, किसी भी जोन को बहुत ज़्यादा लो Cut Off ना दिखाएं, ताकि किसी को शक ना हो पाए, और मार्क्स भी 70 से बहुत ज़्यादा ऊपर ना ले जाए ताकि शक ना हो हाई Cut Off का। जबकि अब तक का हाईएस्ट Cut Off है फ्रेंड्स, पिछले बार से भी हाई Cut Off है। रीज़न ये है इस बार मार्क्स डिक्रीज़ किए जा रहे हैं, ठीक है, और डिक्रीज़ एक दो नहीं दस दस मार्क्स तक डिक्रीज़ किए जा रहे हैं। इसके बावजूद अगर 70 पे Cut Off बन रहा है तो आप सोच लो कितने बड़े लेवल पे चीटिंग हुआ है यहाँ पे, बताने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद सोचो, ये लोग कहें कि हम 3 गुना कैंडिडेट लेंगे, 3 गुना कैंडिडेट में अगर 15 मार्क्स का डिफरेंस आ जा रहा है तो समझो जो 3 लाख कैंडिडेट से ले रहे हैं, 3 लाख में तो 1 लाख के पैसे से भरे होंगे केवल, इसमें कोई Doubt नहीं, केवल 2 लाख जो है अपने मेहनत से जा रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूँ फ्रेंड्स, जो अपने मेहनत से जा रहे हैं, मेरे उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, बट आप भी चाहो कि फेयर सिलेक्शन हो किसी का, ठीक है। आपके भाई बंधु आपके साथ 3-4 साल लगातार मेहनत किए, अब उनको पता चल रहा है कि उनका 65 स्कोर था और Cut Off गया 60 तो भी सिलेक्शन नहीं हुआ, उनका 70 स्कोर था, Cut Off गया सिक्सटी तो भी सिलेक्शन नहीं हुआ, क्या मतलब है? और अभी तो आप अपना स्कोर भी नहीं चेक किए, स्कोर कार्ड भी नहीं देखे हैं। हो सकता है अभी केवल बॉर्डर पे ही हो, अभी केवल लॉलीपॉप मिला हो। जब आज शाम तक आंसर की सॉरी जब आज शाम तक स्कोर कार्ड आएगा तो खुद क्लियर हो जाएगा आप कट ऑफ से कितने दूर हो। कम से कम तीन नंबर चार नंबर तो ऊपर होने ही होने चाहिए आपको कोई भी पोस्ट पाने के लिए मिनिमम, ठीक है। ट्रैकमैन पाने के लिए भी कम से कम अभी तीन से चार नंबर आपका ऊपर होना ही होना चाहिए पीईटी के बाद। पीईटी क्वालिफाई करने के बाद कट ऑफ बढ़ता है। पिछले बार पाँच नंबर कट ऑफ बढ़ता है, इस बार मैं तीन नंबर ही मांग के चल रहा हूँ कि तीन नंबर ही बढ़ेगा क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा है, कैंडिडेट्स कम है। बट क्या मानूँ तीन नंबर अब यहाँ पे, जब इतने कम कैंडिडेट्स होने के बावजूद इतना हाई कट ऑफ जा रहा है, वो भी नॉर्मेशन ऐसा हो रहा है जिसमें मार्क्स घट रहे हैं कैंडिडेट्स के, तब इतना हाई कट ऑफ जा रहा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा ये क्या हो रहा है, ठीक है। मैं जो आप लोगों को कट ऑफ रेंज बताया था, पुरानी नॉर्मेशन बताया था, नॉर्मल जो नॉर्मेशन होता है, मैं बोला था कि पचपन सत्तर के बीच कट ऑफ रेंज रहेगा। और अगर ऐसे कट ऑफ डिक्रीज़ किए जाएंगे, मतलब मार्क्स लोग डिक्रीज़ किए जाएंगे, तो कहीं से भी सत्तर टच करने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है फ्रेंड्स, क्योंकि एक लाख वैकेंसी है, ठीक है। इतना कट ऑफ तो मतलब कि दस हज़ार वैकेंसी वाले में भी नहीं जाता है, दस लाख पोस्ट वाले वैकेंसी में भी नहीं जाता है। यहाँ पे एक लाख वैकेंसी है, खुद सोचो, और इसमें मार्क्स भी डिक्रीज़ हो रहे हैं, उसके बावजूद सेवेंटी कट ऑफ जाना कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। आप कॉमन सेंस खुद यूज़ कर लो, ठीक है। आप हर एक जोन का परसेंटाइल स्कोर देखो, उसमें भी डिफरेंस आ रहा है, तो वो डिफरेंस आना अलग मैटर है। रीज़न ये है सभी जोन का अलग अलग परसेंटाइल निकाला गया है, वो रेलवे ने बोला था, उसको लेकर के आप कंफ्यूज मत होना। कुछ लोग अफवाह ये फैला रहे हैं कि सारे जोन का एक साथ परसेंटाइल स्कोर निकाल इसलिए ऐसा हुआ है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर सारे जोन का परसेंटाइल स्कोर एक साथ निकाला जाता तो जब जहाँ नॉर्मलाइज मार्क्स अधिक रहता वहाँ परसेंटाइल स्कोर भी अधिक रहता, कम नहीं रहता। बट यहाँ उल्टा हो रहा है, कुछ जोन में आप देखेंगे नॉर्मलाइज मार्क्स अधिक है तो परसेंटाइल स्कोर कम है, नॉर्मलाइज मार्क्स कम है तो परसेंटाइल स्कोर अधिक हो जा रहा है, उल्टा हो जा रहा है। क्यों हो जा रहा है? क्योंकि दोनों जोन का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। आप ही लोग का डिमांड था कि सारा प्रोसेस आरआरबी वाइज कराया जाए, अलग अलग कराया जाए, इसी वजह से इस बार ऐसा हुआ है। तो परसेंटाइल स्कोर आप लोग लेकर मत कंफ्यूज हो, फर्स्ट टाइम उसे आप नहीं समझ पाएंगे सही से, मैं कितना भी समझाने का प्रयास करूंगा, बट नॉर्मलाइज स्कोर तो आप लोग समझ रहे हैं ना क्या होता है। नॉर्मलाइज स्कोर जो है किसी भी कंडीशन में अगर ये मार्क्स डिक्रीज कर रहे हैं तो किसी भी जोन का फिफ्टी फाइव से ऊपर जाना ही नहीं चाहिए। यानी कहने का सेंस ये फिफ्टीन मार्क्स का डायरेक्टली चीटिंग हुआ है, फिफ्टीन मार्क्स का फ्रेंड्स, ठीक है। मान लेता हूँ कोई नॉर्मल बंदा सिक्सटी स्कोर कर रहा है तो पैसे वाले भाई सेवेंटी फाइव स्कोर किए हैं, यही मान लीजिए अगर कोई नॉर्मल सेवेंटी स्कोर कर रहा है तो पैसे वाले एट्टी फाइव स्कोर किए हैं। और ऐसे बहुत लोगों को मैं भी जानता हूँ जो बीस बीस हज़ार में चीटिंग किए थे रिटर्न एग्जाम में, ठीक है। बस मेरे पास कोई वैलिड प्रूफ नहीं है तो मैं क्या बात करूँ। और प्लस रिटर्न क्या है, कुछ लोग फाइनल सिलेक्शन तक का पैसा दिए, आठ आठ लाख दस दस लाख रुपए दिए हैं, ऐसा भी सुनने को मिला है और ऐसा आप लोग भी सुने होंगे। और यही कारण है कि मार्क्स आपके डिक्रीज़ करने के बावजूद कट ऑफ इतने हाई जा रहे हैं, इतना हाई कट ऑफ जाने का कहीं से भी कोई चांस नहीं दिख रहा है फ्रेंड्स। ये तब एक्सेप्टेबल था जब पुराने रूल के अकॉर्डिंग ये लोग नॉर्मलाइजेशन करते, तब कुछ हद तक एक्सेप्टेबल था, चलो सेवेंटी चला गया, बट तब भी नहीं जाना चाहिए। रीज़न क्या है? रीज़न इस पर वैकेंसी बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स, वैकेंसी डबल है, एक लाख पोस्ट कहीं आप आज तक नहीं देखे होंगे, और एक लाख पोस्ट अगर कहीं बाई चांस देखे भी होंगे तो इतना कट ऑफ तब कभी नहीं देखे होंगे। सेवेंटी मार्क्स कट ऑफ जा रहा है, खुद सोच लो एक लाख पोस्ट पे।
मैं 55 70 का रेंज बोला था, लेकिन इस कंडीशन में नहीं बोला था कि लोगों के मार्क्स 10-10 घटा दो, 12-12 घटा दो। ये कहीं से भी सही नहीं है, कहीं से भी लॉजिकल नहीं है। इसके खिलाफ आपको आवाज़ उठाना ही होगा। और कुछ कैंडिडेट्स इसके लिए तैयार भी हो गए, लोग बोल रहे हैं बिहार से शुरुआत करेंगे, मुजफ्फरपुर से शुरुआत करेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है आप क्या करते हो क्या नहीं करते हो, ठीक है। वो लोग तो बोल रहे हैं कल से शुरुआत करेंगे, कुछ प्रोटेस्ट वगैरह करेंगे, बट जो भी करना <coughs> फ्रेंड्स कानून के दायरे में करना, संविधान के दायरे में करना, अपने अधिकार के दायरे में करना। क्योंकि पिछले बार देखे थे कुछ टीचर्स के भड़काने पर लोग कुछ गलत काम कर दिए थे, जिससे काफ़ी नुकसान भी हुआ था, कुछ लोग अभी तक जेल में हैं। तो आप लोग ऐसा काम न करना जो आपके अधिकार क्षेत्र में ना आता हो, मैं आपसे यही कहूँगा। लेकिन यही कहूँगा फ्रॉड तो बहुत बड़ा हुआ है, चीटिंग बहुत बड़े लेवल पर हुआ है और सबसे बड़ा स्कैम कह सकते हैं अब तक रेलवे का है। इतना बड़ा स्कैम कभी नहीं हुआ है, क्योंकि इतने मार्क्स एक घटा रहे हैं उसके बावजूद 70 कट ऑफ जाना, मैं बोल रहा हूँ ना फिर से, कहीं से भी एक्सेप्टेबल नहीं है। और यही कारण लास्ट टाइम जो है परसेंटाइल जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स था वो बढ़ा दिए, 30 से 40 कर दिए। यही रीज़न है ताकि मतलब कि हम और कैंडिडेट्स को वैसे ही छाँट दें। जबकि मैं बता दूं अगर उस हिसाब से लेते तो कैंडिडेट्स का कट ऑफ बहुत नीचे जाता, 55 कहीं टच नहीं कर पाता और 30 वाले भी सिलेक्शन पाए थे। यही कारण 30 वाला का रूल हटा दिया गया, 40 कर दिया गया। तो यहाँ पे बहुत कुछ चाल चला गया लास्ट टाइम, ताकि कट ऑफ को मैनेज किया जा सके और कोई समझ ना पाए, ठीक है। यही हुआ है। और यहाँ पे परसेंटाइल लगा के भी थोड़ा सा इस मामले को और दबाने का प्रयास किया गया, क्योंकि परसेंटाइल में हर जगह 96, 97, 98 यही सब दिख रहा है यूआर का, तो आपको लग रहा है सब सेम है, सब सही है, इतना ही तो जाएगा। आप टॉप 2% काउंट करो, टॉप 3% काउंट करो, इससे ज़्यादा हो जा रहा है, वो काउंट आप मत करो। आप नॉर्मलाइज मार्क्स देखो और आप लोगों के रॉ मार्क्स देखो। पिछले बार की वैकेंसी में 55-55 वाले सिलेक्शन पाए हैं, फाइनल सिलेक्शन पाए, नौकरी कर रहे हैं, और यहाँ पे 65 वाले बाहर हो जा रहे हैं, जबकि वैकेंसी उसका डबल है, कैंडिडेट्स आधे हैं। मतलब क्या बोलूँ मैं, एक ही बार कितने बार रिपोर्ट करूँ। समझो यहाँ पे हद से ज़्यादा चीटिंग हुआ है, हद से ज़्यादा फ्रॉड हुआ, हद से ज़्यादा स्कैम हुआ है। इसके खिलाफ आवाज़ उठाना ही होगा, अदरवाइज़ कुछ नहीं हो पाएगा। ये वैकेंसी ऐसे ही कंप्लीट हो जाएगी, आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। जो भी डिसीजन होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना, मैं हमेशा आप लोग के साथ हूँ। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।